जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक बिजली बनाने वाली शानदार कंपनी के बारे में। उस कंपनी का नाम है Rattan india power. चलिए देखते हैं कैसी है कंपनी और खासकर उन लोगों के बारे में बात करेंगे जो लोग ऊपरी लेवल पर बाई करके अभी फंसे हुए हैं या खुद को फंसे हुए हैं महसूस कर रहे हैं, तो उनके इस डर को, इस समस्या को दूर करने का इस वीडियो में प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं। हम लोग जानते हैं कि Rattan india power जो कंपनी दो हज़ार सात ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी, तब इस कंपनी का नाम था सोफिया पावर कंपनी, लेकिन बाद में सोफिया पावर कंपनी से इस कंपनी का नाम चेंज होकर पड़ा Rattan india power. हालांकि ये नाम काफ़ी बढ़िया है। देखेंगे तो ये कंपनी भारत की एक बहुत बड़ी India largest power generation company है। हालांकि यह सिर्फ बिजली बनाती है, बिजली को ट्रांसमिट करने का काम यानी कि पावर हाउस से लोगों के घर तक पहुंचाने का काम यह कंपनी नहीं करती है। यह कंपनी सिर्फ बिजली बनाती है। और देखेंगे तो थर्मल पावर प्लांट से यह कंपनी बिजली बनाती है, यानी कि कोयले से बिजली बनाने का काम करती है। हाइड्रो पावर प्लांट से या रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में कंपनी काम नहीं करती है। आपको बता दें कि यह कंपनी अमरावती और नासिक यानी कि महाराष्ट्र में दो जगह हैं, अमरावती और नासिक, यहाँ पर इसका प्लांट है। और इन दोनों प्लांट को मिलाकर जो बिजली पैदा होता है उसका कैपेसिटी है सत्ताईस सौ मेगावाट। तो ये तो हो गया कंपनी का मेन कामकाज। अब शुरुआत करते हैं कंपनी के वैल्यूएशन से। तो देखिए कंपनी का जो मार्केट कैप है वह है लगभग एक हज़ार आठ सौ पंद्रह करोड़ रुपए का। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी मिड कैप कंपनी इसको कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है काफ़ी कम है और वर्तमान में आज के दिन का अगर शेयर प्राइस देखें तो तीन रुपये चालीस पैसा है। हालांकि आज इसमें थोड़ी सी तेज़ी देखने को मिली है, ये अच्छी बात है। लेकिन अगर आप ग्राफ में देखेंगे तो ग्राफ में इस साल जनवरी में जब इसने अपना हाई लगाया था तो जनवरी के बाद से अगर कंटिन्यूस देखें तो इसका जो ग्राफ है डाउन ट्रेंड में ही जाते हुए दिख रहा है, यानी कि शेयर प्राइस जनवरी के बाद से नीचे आ रहा है। हालांकि अगर आप देखेंगे तो कंपनी ना तो एस एम लिस्ट में ना जी एस एम लिस्ट में है, फिर भी कंपनी का शेयर प्राइस अभी लगातार डाउन ट्रेंड में जा रहा है छः माह से। एक दिक्कत यह है कि कंपनी का जो प्रमोटर्स हैं उनके पास जो शेयर्स हैं उनमें से काफ़ी सारे शेयर्स गिरवी रखे गए हैं, जिसको प्लेजिंग कहते हैं। और हाई प्लेजिंग इसको इसलिए लिखा गया है क्योंकि प्रमोटर्स ने अपने बहुत सारे शेयर्स को गिरवी रखा हुआ है। ऐसा प्रमोटर्स इसलिए करते हैं क्योंकि उनको पैसों की ज़रूरत होती है। अब अगर हाई की बात करें तो ये कंपनी देखिए, अगर इसका साल भर का हाई देखेंगे तो नौ रुपये सत्तर पैसा है, जो मैंने यहाँ बताया जनवरी में इसने अपना हाई लगाया था। लेकिन इसके पहले अगर देखें तो मई दो हज़ार बारह में इसने बीस रुपये का हाई लगाया था। और अगर मैक्सिमम हाई की बात करें अब तक कंपनी ने कंपनी का शेयर प्राइस सबसे अधिक कहाँ तक गया है तो वो जनवरी दो हज़ार नौ में गया था लगभग थर्टी एट रुपीज़ के आसपास। अभी आप सोच सकते हैं कि जनवरी दो हज़ार नौ के बाद से लगभग बारह तेरह साल हो गए हैं, अभी तक ये कंपनी का जो शेयर प्राइस है अड़तीस रुपये को पार नहीं कर पाया। अब बहुत से लोगों के मन में यहाँ यह डर बैठ जाएगा कि जब दस बारह सालों में कंपनी का शेयर प्राइस चालीस रुपये तक नहीं पहुंच पाया तो क्या आगे यह कंपनी हमें कमा कर देगी। तो देखिए इसी डर को, इसी समस्या को इस वीडियो में दूर करने का प्रयास करेंगे, लेकिन इसका जवाब आपको आगे मिलेगा। फिलहाल हम यह समझने का प्रयास करते हैं कि अभी जो कंपनी का शेयर प्राइस तीन रुपये चालीस पैसा का है, अभी क्या हो, क्या अभी ऊपर जाएगा या अभी और डाउन जाएगा। इसके लिए हमें टेक्निकल एनालिसिस करना होता है और टेक्निकल एनालिसिस में बेसिकली हमें चार्ट का एनालिसिस करके उसको समझना होता है। तो अगर आप चार्ट में देखेंगे तो अभी इस कंपनी का शेयर प्राइस कंसोलिडेट करते हुए नजर आ रहा है, यानी कि एक सीधी रेखा में जा रहा है।
अभी ये कहना थोड़ा मुश्किल है कि अभी ऊपर जाएगा या नीचे आएगा। हालांकि यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि जनवरी के बाद से देखें तो कंपनी का जो शेयर प्राइस है अगर कंटिन्यूअस वे में देखें तो डाउन ट्रेंड में ही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी शेयर का प्राइस कुछ और दिनों तक डाउन जाएगा। तो अगर मान लीजिए शेयर का प्राइस डाउन जाता है तो कहाँ तक जा सकता है? ये जा सकता है दो रुपये पचास पैसा तक। ये इस कंपनी का सपोर्ट लेवल है। यहाँ हालांकि अभी भी देखेंगे तो इस जो कंपनी का अभी शेयर प्राइस है ये अपने एक सपोर्ट लेवल के पास ही ठहरा हुआ है, लेकिन अगर मान लीजिए और नीचे जाता है तो आ सकता है दो रुपये पचास पैसा तक। अब अगर फंडामेंटल देखें कंपनी का, फंडामेंटली कंपनी कितना स्ट्रॉन्ग है, तो क्वार्टरली रिजल्ट से शुरुआत करते हैं। तो हम देखेंगे क्वार्टरली रिजल्ट जो कंपनी का आया था मार्च क्वार्टर का रिजल्ट, तो उसमें कंपनी का रेवेन्यू तो बढ़ा है, 805 करोड़ से बढ़कर 823 करोड़ कंपनी का रेवेन्यू हो गया, लेकिन इसको प्रॉफिट नहीं हुआ है क्योंकि कंपनी पहले से लॉस में थी। देखेंगे क्वार्टर थ्री में इसका लॉस था तीन सौ सतासी करोड़ रुपए का, जो क्वार्टर फोर में कम होकर रह गया तीन सौ दस करोड़ रुपए का। तो देखिए भले कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ है लेकिन इसने अपना लॉस कम किया है, तो यह भी एक प्रॉफिट जैसा ही है। और अगर कर्जा देखेंगे तो कंपनी के पास बहुत अधिक कर्जा है, क्योंकि जितनी भी बिजली बनाने वाली अपने देश में कंपनियां सबके ऊपर कर्जा होती ही होती है, क्योंकि इसमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगता है, इसलिए इस तरह की कंपनी के पास कर्जा होता है। तो यहाँ देखेंगे ग्यारह हज़ार पाँच सौ सैंतालीस करोड़ रुपये कंपनी के ऊपर कर्ज है, लेकिन अच्छी बात यह है कि कंपनी क्वार्टर टू क्वार्टर अपना कर्जा कम करते हुए दिख रही है। और इसके पास अगर रिजर्व देखें तो रिजर्व बिल्कुल नहीं है, निगेटिव में है। कंपनी का जो बुक वैल्यू है वह भी निगेटिव में है। इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी का जो लायबिलिटीज है इसके असेट्स से अधिक है। वो इसलिए क्योंकि कंपनी के पास एक तो रिजर्व पैसा नहीं है, डेप्ट काफ़ी अधिक है, और यहाँ पर आप देख रहे हैं कंपनी प्रॉफिट में नहीं है, लॉस मेकिंग कंपनी है। हालांकि अच्छी बात है कंपनी धीरे धीरे लॉस को भी कम कर रही है और कर्जे को भी कम कर रही है, तो जब ये दोनों कम हो जाएगा तो जाहिर सी बात है कंपनी अपने आप को बाउंस बैक करेगी, प्रॉफिट में आ ही जाएगी। इसमें प्रमोटर्स अच्छी खासी मात्रा में चौवालीस पॉइंट जीरो छः परसेंट इनकी हिस्सेदारी है। हालांकि मार्च क्वार्टर में थोड़ा सा इन, इनके परसेंटेज में गिरावट देखने को मिला है। तो जैसे मैंने यहाँ कहा कि इन लोगों ने अपने शेयर्स को गिरवी रखा हुआ है, हाँ, लेकिन अच्छी बात यह है कि जो विदेशी निवेशक होते हैं इन लोगों ने अपना स्टेक थोड़ा सा बढ़ाया है, और हमारे देश के जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स हैं उनकी हिस्सेदारी भी इसमें है। इनमें भी थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली मार्च क्वार्टर के नतीजों में, लेकिन पब्लिक हिस्सेदारी थोड़ी सी बढ़ते हुए नजर आ रही है मार्च क्वार्टर के रिजल्ट में। ओवरऑल बात करें तो दोस्तों देखिए बिजली बनाने वाली यह कंपनी काफ़ी शानदार है, इसमें समय देना होगा, और अगर आप ऊपरी लेवल पर बाई करके भी फंसे हुए हैं फिर भी आप समय दीजिए, क्योंकि कंपनी डूबने वाली नहीं है। डूबने वाली कंपनी में से यह पेनी स्टॉक नहीं है, है तो पेनी स्टॉक, लेकिन काफ़ी मजबूत पेनी स्टॉक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी, यह अपडेट आपको पसंद आया होगा। अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पर फॉलो कर लीजिए, आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।